ट्रेडर ये जो है नेक्स्ट कैंडल प्रेडिक्शन का मतलब जो है वीडियो लेकर आया हूँ, ठीक है। आप लोगों को काफ़ी पसंद आता है नेक्स्ट कैंडल प्रेडिक्शन कैसे करते हैं, क्या करते हैं, ठीक है। तो एक अच्छी सी मार्केट पहले ढूंढेंगे, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल प्रेडिक्शन हम लोग करेंगे आज, ठीक। ध्यान रखना कि एक एक चीज़, एक एक बात मेरी समझना, कैसे मैं क्या करूँगा। और मैं हमेशा समझाया करता हूँ, जो कि मैं हर एक वीडियो में बोलता हूँ कि मेरे पिछले वीडियोज़ ज़रूर देख लो, नेक्स्ट वीडियो समझने में बड़ा आसानी मिलेगी आपको, ठीक है ना। मैं एक सीरीज बना दूंगा, मतलब एक प्लेलिस्ट बना दूंगा इसकी, तो उसमें आप लोगों को पूरा ए वन मतलब वन से लेकर मतलब एट से लेकर जेड तक नेक्स्ट कैंडल प्रेडिक्शन का पूरा मिल जाएगा आपको। तो मैं जल्द जल्द ही क्रिएट कर दूंगा एक प्लेलिस्ट अपने यूट्यूब पे। तो चलते हैं अच्छा मेन मुद्दे पर। और अभी तक मेरा आपने अगर श्योर शॉट ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है तो काफ़ी कुछ मिस कर रहे हैं, तो ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा। पूरा प्रोसेस मैं बता चुका हूं पहले भी, और आपको टेलीग्राम पे मेरा पूरा प्रोसेस मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और जो मैं ये प्लेटफॉर्म यूज कर रहा हूं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक। चलते हैं मेन मुद्दे पर। तो अच्छी सी कोई मार्केट पहले देख लेते हैं नेक्स्ट कैंडल प्रेडिक्शन के लिए, जहां पर साइडवेज मार्केट रही हो। तो वहां से इसलिए मैं साइडवेज मार्केट में आप लोगों को सिखाता हूं कि एक एक चीज आपको समझ में आए, एक एक कैंडल की साइकोलॉजी आपको समझ में आए। साइडवेज मार्केट में ही साइकोलॉजी समझ में आती है कैंडल की, कि कहाँ अच्छा सपोर्ट है, कहाँ रेजिस्टेंस है, कहाँ क्या है, कहाँ क्या है, ठीक। मतलब ए टू जेड आपको वहीं से समझ में आएगा। साइडवेज मार्केट से ही हर एक चीज कैंडल की साइकोलॉजी आपको समझ में आएगी, ठीक। चलते हैं कोई अच्छी सी मार्केट पहले देख लेते हैं जहां साइडवेज मार्केट रही हो। तो यूरोकैड यहाँ पर कोई अच्छी सी, ये ट्रेंडी मार्केट है, साइडवेज मार्केट नहीं है। यूरो आठ देख लेते हैं, ये भी हालांकि साइडवेज है लेकिन काफ़ी मतलब ट्रेंड चला है डाउनवर्ड का तो बहुत ज़्यादा चला, उसके बाद अपवर्ड चला तो बहुत ज़्यादा चला, तो इसको भी साइडवेज नहीं मानेंगे हम लोग। साइडवेज, हाँ ये मार्केट जो है ये साइडवेज मार्केट है, लेकिन इसमें बनेगा नहीं हम लोगों का इतना, ये मार्केट देख रहे हैं ना, ठीक है, क्योंकि काफ़ी आपको मतलब हर एक कैंडल की नॉलेज मिल जाए काफ़ी देर तक जिसमें साइडवेज मार्केट चली हो, वो चीज़ देखते हैं। हम्म, ये ठीक है, ठीक, ये इतनी मार्केट आपकी साइडवेज मार्केट में ही है। हालांकि अगर लॉन्ग टाइम फ्रेम में देखेंगे तो ट्रेंडी है, लेकिन अगर इसको थोड़ा सा थोड़ा सा सही से करेंगे तो ये आपकी ये साइडवेज मार्केट इतनी है, ठीक। तो चलो इसी को ले लेते हैं साइडवेज मार्केट को। आ, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, ठीक। एक सेकेंड गाइस, या सॉरी, यहाँ से, ठीक, यहाँ से हम लोग चलते हैं। तो मैंने एक चीज आप लोगों को समझाया है, क्या समझाया है मैंने? एक चीज आप, आप लोगों को क्या समझाया? एक सेकेंड गाइस, एक सेकेंड, एक सेकेंड। मैंने एक चीज आप लोगों को समझाया है कि जब भी कोई कैंडल, सपोज that, suppose that, आ, ये वाली जैसे कैंडल है, इसको कोई कैंडल कवर्ड कर ले, ठीक, पूरा मतलब, तो ये कौन सा हो गया? देखिए मेरा कैंडल वाला वीडियो देख लीजिए, आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा, ठीक है ना। कैंडल वाला जरूर देख लेना, वहां पर मैंने हर एक कैंडल की नॉलेज दी हुई है कि कौन सी कैंडल कैसी होती है, क्या का, काम करती है, है मारुबोजू क्या होती है, आपका डो, डोजी कौन सी होती है, एंगल्फिंग कौन सी होती है, बुलिश एंगल्फिंग कौन सी होती है, बियरिश एंगल्फिंग कौन सी होती है। अभी ये बियरिश एंगल्फिंग है, ठीक। अब बियरिश एंगल्फिंग है तो उसने क्या किया है, बियरिश एंगल्फिंग का क्या काम होता है कि एक जो पहली वाली कैंडल होती है अपने सेकंड जो रेड कैंडल बनेगी तो वो क्या होगा, उसको पूरा कवर्ड कर लेगी उसकी बॉडी को, तो वहां से क्या होता है, ट्रेंड चेंज होता है आपका, ठीक, मेरी बात समझे। अब यही जस्ट इसका अपोजिट, जैसे कि ये, ये देख लो, ये बुलिश एंगल्फिंग हो गई, ये देखो इसकी पूरी बॉडी को इस वाली कैंडल ने कैप्चर कर दिया, लेकिन जो कैंडल पूरी बॉडी को कवर्ड कर ले रेड वाली कैंडल की बॉडी को, ठीक है, वो अगली वाली ग्रीन वाली ग्रीन कैंडल होनी चाहिए, ठीक है ना, कवर्ड कर ले, तो समझ लेना ये कौन सी है, ये बुलिश एंगल्फिंग है। इसी का जस्ट अपोजिट ये वाली बियरिश एंगल्फिंग है। देखो इसकी बॉडी को इस रेड वाली कैंडल ने क्या किया, कवर्ड कर लिया, तो यहां से डाउन ट्रेंड चेंज होगा, मतलब डाउन ट्रेंड के लिए मार्केट होगी, और यहां से अप ट्रेंड के लिए मार्केट होगी, और अप ट्रेंड यहां से चला भी है, देखो वन टू दो कैंडल चला भी है, ठीक। अब चलते हैं, अब इसके बाद कौन सी कैंडल बननी चाहिए, इस कैंडल के बाद कौन सी कैंडल बननी चाहिए, जाहिर सी बात है रेड कैंडल बननी चाहिए, क्योंकि इसने इस कैंडल को एंगल्फ कर लिया। ये वाली जो कैंडल, पहले वाली ग्रीन वाली कैंडल आप ये वाली देख रहे हैं ना, जहां पर मैं कर्सर कर रहा हूं, उसके बाद वाली कैंडल ने इसको क्या किया, एंगल्फ कर लिया, पूरा खा लिया, मतलब कवर्ड कर लिया, ठीक है ना। तो यहां से ट्रेंड आपका चेंज होगा डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए। तो नेक्स्ट कैंडल आपकी कौन सी बननी चाहिए, रेड कैंडल बननी चाहिए। चलो देखते हैं क्या रेड बनी हुई है, धीरे धीरे ले चलेंगे इसको, बिल्कुल धीरे धीरे नेक्स्ट कैंडल नहीं दिखनी चाहिए, बस। ठीक, अब बताओ, ये एक बहुत ही बियरिश कैंडल आई है। ठीक, मैंने हमेशा समझाया है, जब एक बुलिश, जैसे ये बुलिश, ये बुलिश कैंडल मतलब बॉडी हद से ज्यादा हो तो समझ लेना कि बहुत ही बुलिश ट्रेंड है। देखो ये वाली कैंडल के बाद green candle back to back आई है, इस कैंडल के बाद भी, जैसे ये मान लो ये वाली कैंडल के बाद भी green candle back to back आई, ये वाली कैंडल के बाद भी green candle back to back आई। जाहिर सी बात है सेम अपोजिट, जब भी एक बहुत ही बुरी बियरिश कैंडल मतलब फुल, फुली बॉडी हो, ठीक है ना, तो रिप्रेजेंट करती है कि यहां से पहली बात तो एक कंफर्मेशन ये हो गया आपका बियरिश एंगल्फिंग का, दूसरा कंफर्मेशन हो गया आपका नेक्स्ट कैंडल वाला कि नेक्स्ट कैंडल बहुत ही बियरिश बनी, तो उसके नेक्स्ट कौन सी बनेगी, जाहिर सी बात है रेड कैंडल बनेगी। ठीक है, क्या रेड कैंडल बनी हुई है, देखते हैं। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, आपकी रेड कैंडल नेक्स्ट वाली बनी हुई है। अब कौन सी कैंडल बनेगी, अब उसके लिए आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस देखना पड़ेगा। सपोर्ट चलो ले लेते हैं हम लोग, हाँ मैं, मैं चैनल ले लेता हूँ, रेक्टेंगल ले लेता हूँ, उसी, उसी से मैं सपोर्ट निकाल लेता हूँ। ठीक, अब ये देखो क्या नीचे कहीं सपोर्ट है, इसको मैं ऐसे कर देता हूँ, बिल्कुल है लेकिन दूर है अभी, इसको यहाँ पर है, ये वाला सपोर्ट आप देख रहे हैं जहां से मार्केट ने टर्न लिया था। चलो इसको ऐसे कर देते हैं, ऐसे कर देते हैं, ऐसे, ठीक कर दिया। ये सपोर्ट यहां लिया मार्केट ने, देखो मार्केट यहां से सपोर्ट लिया है, मार्केट ने लिया ना ये इस जगह सपोर्ट, यहां पर आप देखिएगा जहां कर्सर मैं कर रहा हूं, सपोर्ट लिया है मार्केट ने। ठीक, सपोर्ट लिया है तो जाहिर सी बात है कि अगली वाली कैंडल यहां तक तो आनी है, लेकिन हो सकता है कि रिट्रेसमेंट भी कर सकती है, इसको ब्रेक भी कर सकती है, क्योंकि एक मजबूत ट्रेंड भी आ रहा है नीचे की तरफ, इसको ब्रेक भी कर सकती है, ऐसा नहीं ब्रेक नहीं, लेकिन यहां तक तो मार्केट को आना ही आना है जहां पर मैंने सपोर्ट ये ड्रॉ किया हो, क्योंकि यहां पहले सपोर्ट ले चुकी है मार्केट इस जगह पर, तो नेक्स्ट कैंडल ये गैप फिल जरूर करेगी। ठीक, तो देखते हैं क्या रेड कैंडल बनी हुई है। बहुत सही, रेड कैंडल आपकी बनी हुई है और अच्छा खासा सपोर्ट भी लिया है मार्केट ने, जो मैंने कहा था वही। अब इसको मैं बढ़ा देता हूं आगे की तरफ ऐसे और ऊपर ऐसे। अब देखो एग्जैक्ट वही सपोर्ट लिया ना मार्केट ने जहां पर मैंने सपोर्ट ड्रॉ किया हुआ था, लिया या नहीं लिया?
अब मेरी बात आपको समझ में आ रही होगी। अब इसके बाद कौन सी कैंडल बननी चाहिए? देखिए यहां पर भी आपको दो कंफर्मेशन मिल रहे हैं। पहला कौन सा कंफर्मेशन, कौन सा कंफर्मेशन? पहला तो इतना अच्छा विक अपसाइड इस कैंडल में, मतलब बायर्स प्रेशर आ गया, मतलब बुलिश प्रेशर आ गया, ऊपर की तरफ प्रेशर आ गया। और दूसरा कंफर्मेशन आपका ये कौन सा है, क्या है, ये क्या है? हैमर बना हुआ, हैमर, हैमर बना हुआ है ना, ये हैमर, हैमर का मतलब आप जानते हैं ट्रेंड रिवर्सल फिर से, मतलब अगर मार्केट नीचे की तरफ आ रही है, हैमर बन गया तो वहां से मार्केट को अपसाइड हो जाना चाहिए, अप ट्रेंड में हो जाना चाहिए, है ना, बिल्कुल सही बात। चलो देखते हैं क्या होता है। नेक्स्ट कैंडल मेरे ख्याल से ग्रीन बननी चाहिए, आपके ख्याल से क्या है आप सोचिएगा। सोच लिया? चलो मैं बढ़ाता हूं आगे। नहीं बनी, नहीं बनी, कौन सी बनी? रेड ही बनी, लेकिन डोजी बनी, मतलब लेकिन एक कंफर्मेशन और दे गई आपको यहां पर। चलो यहां एक आपका गलत हुआ, यहां पर एक कंफर्मेशन आपको और दे गई, हैमर भी, आपका सपोर्ट भी, और इस सपोर्ट को यह कैंडल ब्रेक नहीं कर पाई है। तो इसके नेक्स्ट वाली अब तो बिल्कुल कंफर्म हूं मैं कि ग्रीन ही बनेगी। इस सपोर्ट को ब्रेक कर देती अगर तो, तो ट्रेंड आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन में आ जाता। इस सपोर्ट को ब्रेक नहीं कर पाई, ठीक, तो जाहिर, हालांकि मैं डोजी पर मना करता हूं, इसको इनडिसीजन कैंडल बोलते हैं, ठीक है ना। यहां मार्केट डिसाइड नहीं कर पाएगी उसको नीचे जाना या ऊपर जाना, लेकिन आप डिसाइड कर सकते हैं। कैसे? अगर इस सिचुएशन में, जो इस समय ये सिचुएशन है, इस सिचुएशन में आप कर सकते हैं कि एक तो हैमर बना हुआ है, नीचे आपका सपोर्ट भी है, या और ये कैंडल सपोर्ट को ब्रेक नहीं कर पाई है, तो जाहिर सी बात है ये एक मजबूत सपोर्ट है, ठीक, मजबूत सपोर्ट है, तो जाहिर सी बात है कि मार्केट को यहां से रिवर्स करना ही चाहिए। वैसे मैं डोजी पर मना करता हूं, ये एक इनडिसीजन कैंडल होती है, ये मार्केट डिसाइड नहीं कर पाती, नीचे से भी रिजेक्शन है, ऊपर से भी रिजेक्शन है, मतलब यहां पर बायर्स और सेलर्स की फाइट चल रही है, ठीक है ना। जब फाइट चल रही है तो जाहिर सी बात है कि कौन विजेता होता है ये तो नेक्स्ट कैंडल बताएगी, ठीक। लेकिन मेरा ओपिनियन ये है हैमर को देखते हुए और आपका सपोर्ट को देखते हुए कि यहां पर मार्केट को नेक्स्ट कैंडल ग्रीन ही बनाना चाहिए, क्योंकि अगर देखो तीन कंफर्मेशन यहां मिल रहे हैं, एक तो सपोर्ट का, दूसरा हैमर का, तीसरा ये कैंडल सपोर्ट को ब्रेक नहीं कर पाई है, इसलिए मैं यहां पर श्योर हूं कि नेक्स्ट कैंडल ग्रीन ही बनेगी। लेकिन आप लोग डोजी पर ट्रेड मत किया करें, ठीक है। चलो अच्छा चलते हैं।
हाँ ये देखिए ग्रीन कैंडल ही आपकी बनी हुई है, इसको थोड़ा सा बढ़ा देंगे और ठीक ऐसे बढ़ाते हुए चलेंगे, क्योंकि अभी मार्केट इसको ब्रेक नहीं कर पाई है, तो नेक्स्ट कैंडल प्रेडिक्शन करने में हम लोगों को क्या होगी, आसानी होगी। चलो देखते हैं अभी नेक्स्ट कैंडल कौन सी बनेगी। अब बताइए नेक्स्ट कैंडल कौन सी बनेगी, अब बताइए नेक्स्ट कैंडल कौन सी बनेगी। तो हम लोगों को एक रेजिस्टेंस की यहां पर जरूरत पड़ेगी। कौन सा रेजिस्टेंस मैं दिखा देता हूं आपको। रेक्टेंगल ले लेते हैं, अभी समझ में आ जाएगा, एक एक चीज आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है ना, एक एक चीज, और यही मेरा काम है, एक एक चीज को समझाना, ठीक। तो यहां पर एक आपका इस जगह पर ये यहां ऐसे ऐसे, मतलब यहां एक अच्छा रेजिस्टेंस है आपका, और इसको देंगे बढ़ा, ठीक, विक तक, ठीक। थोड़ा सा इसको सही से यार सेट करेंगे, वेट करना जरा सा गाइस, इसको सही से सेट करेंगे, इसकी विक मतलब इसकी विक, इस कैंडल की विक, और ये भी सपोर्ट में आ रहा, ये सॉरी रेजिस्टेंस में आ रहा, ये भी रेजिस्टेंस में आ रहा, और इसकी विक देखो यहां से कैंडल ने रिवर्स लिया और मार्केट ने अच्छा खासा नीचे की तरफ रिवर्स लिया, ठीक है। तो कायदे से सेट कर दें, क्या इसको ब्रेक कर पाई है मार्केट। अब देखो क्या ये तो एक हो गया आपका रेजिस्टेंस, ये भी रेजिस्टेंस हो गया, क्योंकि इसकी विक यहीं तक आई है, यहां से अच्छा खासा मार्केट ने फॉल किया है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में आई है। तो क्या इस कैंडल ने इसको ब्रेक किया है? नहीं किया है। इस ग्रीन कैंडल ने क्या ब्रेक किया है इस रेजिस्टेंस को? नहीं किया है। तो नेक्स्ट कैंडल कौन सी बनेगी बताइए आप। अरे जाहिर सी बात है यार, नेक्स्ट कैंडल आपकी रेड बनेगी। कौन सी बनेगी? रेड बनेगी, क्योंकि ब्रेक नहीं कर पाया। ठीक, देखते हैं क्या रेड बनी हुई है। बहुत अच्छे, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और, बस। नेक्स्ट कैंडल आपकी रेड बनी हुई, इसको भी अब बढ़ाते हुए चलेंगे, क्योंकि मार्केट इन दोनों के अंदर है, ऊपर रेजिस्टेंस नीचे सपोर्ट, मार्केट इसी के अंदर है ना, मार्केट इसी के अंदर है, तो थोड़ा बढ़ाते हुए चलेंगे। अब गाइस चलते हैं, अब आपको क्या करना है, नेक्स्ट कैंडल बताना है कि कौन सी बनेगी। मेरे ख्याल से देखिए इसको ब्रेक नहीं कर पाई है, तो मेरे ख्याल से मार्केट यहां पर नेक्स्ट कैंडल जो बनाना चाहिए वो आपकी रेड कैंडल बनाना चाहिए, इसके नेक्स्ट वाली जो कैंडल आएगी, ठीक है ना। अभी देखते हैं क्या, देखिए इसको ब्रेक कर, इसको रेजिस्टेंस को तो ब्रेक कर नहीं पाई है मार्केट, तो कौन से आनी चाहिए, आपकी रेड कैंडल आनी चाहिए। देखते हैं क्या होता है।
नहीं, ग्रीन कैंडल आ चुकी है गाइस। अब अब आपको ये देखना है कि ये कौन सी कैंडल है, ये कौन सी कैंडल है गाइस, ये कौन सी कैंडल है। मैंने हमेशा आपको समझाया ये भी एक डोजी ही कैंडल मानूंगा मैं, ठीक है ना। नीचे से भी रिजेक्शन, ऊपर से भी तगड़ा रिजेक्शन, लेकिन ऊपर से ज्यादा रिजेक्शन आया। कहां से आया है? इस लेवल से आया। यहां पर भी एक रेजिस्टेंस एरिया हो गया आपका, ड्रॉ कर लेते हैं। देखिए एक भी रेजिस्टेंस, एक भी सपोर्ट आपको छोड़ना नहीं है। मार्केट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के हिसाब से ही चलती है, मतलब जिसको हम लोग बोलते हैं डिमांड एंड सप्लाई जोन, बोलते हैं ना, डिमांड एंड सप्लाई जोन। इसी दो पर मार्केट पूरी चलती है। कहाँ डिमांड आ रही है, कहाँ सप्लाई हो रहा है, सब इसी के ऊपर डिपेंडेड है, ठीक है ना। चलो इसको ऊपर ऐसे सेट कर लेंगे, थोड़ा विक तक ले जाएंगे ऐसे, ठीक। अब आपका यहां से आप अच्छा खासा एक रिजेक्शन आया हुआ है इस कैंडल में, ठीक। और यहां पर भी देखो रिजेक्शन अगर इन कैंडल ने लिया है तो ऊपर की तरफ तरफ लिया है, इस कैंडल ने लिया है, देखो ऊपर की तरफ लिया है, मतलब ये एक अच्छा आपका रेजिस्टेंस एरिया है, मतलब एक रेजिस्टेंस का अच्छा काम कर रही है, ये कर रही है ना, ये लेवल एक अच्छा रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, क्योंकि यहां से देखो एक अच्छा खासा मार्केट ने फॉल किया है। और ऊपर आप देखेंगे तो यहां से भी आपका रिजेक्शन, देखिए मार्केट ने ब्रेक किया, देन इसको रिटेस्ट किया, रिटेस्ट वाला देख लीजिए जाके, आपको मेरे यूट्यूब चैनल मिल जाएगा, इसीलिए मैं बोलता हूं पिछले वीडियो देख लो। अच्छा खासा रिटेस्ट किया, देन अगेन कंटिन्यूएशन किया, मतलब ये एक लेवल आपका बहुत अच्छा लेवल हो गया, ठीक है ना। और इस कैंडल ने इस लेवल को ब्रेक नहीं किया, तो जाहिर सी बात है कि इस लेवल को नेक्स्ट कैंडल ब्रेक नहीं कर पाएगी, ब्रेक कर ही नहीं पाया है। क्या किया सेलर्स ने, रिजेक्शन देके अंदर ही इस लेवल के क्लोज कर दिया है, ठीक है ना। लेकिन मैं हमेशा समझाता हूं, जब दोनों तरफ से अच्छा खासा प्रेशर हो वहां पर आपको ट्रेड अवॉइड करना है, लेकिन मेरे ख्याल से यहां पर रेड कैंडल आनी चाहिए और इस लेवल के नीचे ही क्लोजिंग देना चाहिए, ठीक। चलो देखते हैं, बहुत अच्छे। अब आपको यहां पर गाइस डबल कंफर्मेशन मिल गया, ठीक। यहां पर इसको बढ़ा देते हैं इसे, ठीक। यहां पर आपको डबल कंफर्मेशन मिल गया, इसमें भी रिजेक्शन, इसमें भी अच्छा खासा रिजेक्शन, ठीक। और लेवल ये वाला जहां पर यहां से अच्छा खासा ट्रेंड चला था और इन कैंडलों ने ऊपर की तरफ रिजेक्शन लिया था जब ये ब्रेक किया था मार्केट ने। अब समझ लीजिए यहां डबल कंफर्मेशन जहां हो तो वहां क्या हो सकता है, नेक्स्ट कैंडल कौन सी बन सकती है, आप बताइए।
अरे जाहिर सी बात है, इसको भी बढ़ाते हुए चलेंगे। जाहिर सी बात है रेड कैंडल आपकी बनेगी, रेड कैंडल बनेगी ना, देखते हैं क्या रेड बनी हुई है। बहुत अच्छे। अब इसके बाद कौन सी कैंडल बनेगी, कोई बता सकता है इसके बाद कौन सी कैंडल बनेगी? अरे यार ये वाला गैप छूट रहा है ना, अब यहां से आपका ट्रेंड चेंज हो चुका है फिर से, एक हाई एक ये हाई, मतलब यहां पर कौन सा चलने लगा आपका, हायर लो मतलब लोअर लो, ठीक, मतलब हाई और लो, फिर हाई और लो, हाई लो वाला यहां पर आपका सिनेरियो बनने लगा। इसका एक डेडिकेटेड वीडियो मैं बना दूंगा आगे चल के, आगे चल के नहीं नेक्स्ट वीडियो आ जाएगा हायर हाई हायर लो का, ठीक है ना, नेक्स्ट वीडियो मैं दे दूंगा, उससे आपको और ज्यादा समझ में आएगा। तो नेक्स्ट कैंडल भी आपकी रेड बननी चाहिए, लेकिन गाइस नीचे भी आपका सपोर्ट है, ये क्यों भूल रहे हो आप, ठीक है। ये तो कंफर्म हो गया कि इस सपोर्ट को ब्रेक, इस रेजिस्टेंस को ब्रेक अब मार्केट नहीं कर पाएगी, लेकिन नीचे भी सपोर्ट है, तो यहां पर मैं कंफर्म नहीं हूं कि कौन सी कैंडल बनेगी, या तो इसको ब्रेक करे, इस सपोर्ट को ब्रेक करे, या तो ऊपर रेजिस्टेंस को ब्रेक करे, तब मार्केट का एक डायरेक्शन तय होगा, ठीक। चलो देखते हैं नेक्स्ट कैंडल, वैसे रेड बननी चाहिए क्योंकि एक ये बियरिश कैंडल अच्छी सी आई है, बाकी कुछ भी बन सकता है, मैं श्योर नहीं हूं। बहुत अच्छे गाइज, बहुत अच्छे रेड कैंडल आपकी बनी हुई है। तो गाइज आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा मेरे इस पार्ट से आपको, ठीक है। मैं higher high and higher low का एक डेडिकेटेड वीडियो बहुत जल्द लेकर आपको दूंगा, जिसमें आपको एक ट्रेंड में कैसे ट्रेड लेते हैं, जैसे आप देखते होंगे, जैसे कि मैं आपको दिखा दूं, चलो बदल देता हूं, जैसे ये ट्रेंड चल रहा है, ये क्या बनाता चल रहा, ये बनाता चल रहा higher low and higher high, ठीक है। और जो डाउन ट्रेंड में चलता है वो क्या क्या बनाता चलता है, higher low and lower low, ठीक। जो डाउन ट्रेंड में होगा वो higher low and low lower low, और जो अप ट्रेंड में होगा वो higher high and higher low, मतलब higher low and higher high, ठीक। ध्यान रखना इस चीज को। तो गाइस वीडियो कैसी लगी जरूर बता देना, मेरा कोर्स जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। आपका दिन शुभ हो।